गाइज आप तो मैं चैनल निशी ईवर्ग गीरीं टॉप आज इस वीडियो में आपको पताएंगे की भावसीर को कैसे ठीक कर सकते हैं भावसीर के घरे लू उपाएं मैं जान सकते हैं तो गाइज आप इस वीडियो को लाश तक जरूर देखियेंगे बावसीर के कुछ लक्षन ये भी हो सकते है गुदा के आसपास गाट मैसूस हो सकती है मलते आगने के समय आपको खुढ़ दिखाई दे सकता है कुदा के आख सेथ डर्दनाख लाल और खुझली हो सकता है मलता आगने में दर्द होना तो गाइज यह आपके बावसीर के लक्सन है तो आपको हम बता देते हैं बावसीर होने का क्या कारण होता है जैसे कब्ज या फिर गरबवस्ता में होना या फिर गंटे खड़े रहना या भारी वजन उठाना गाइज बावसीर होने का कारण कब्ज बहुत बड़ी समस्या है गब अगर लगातार आपको रह रही है और पेट साफ नहीं होता है तो बावसीर होने के 90% चांस हो जाते हैं तो चलिए आपको पता देते हैं कि आप इसमें क्या घरे लूपाय कर सकते हैं वह भी बिल्कुल आसान और सरल तरीके हैं तो आपने सुना आओगा नागदोन के पत्ते नागदोन के पत्ते आपको पंसारी की दुकान से असानी से मिल जाते हैं नागदोन के पत्ते तीन रोज खाने से बावसीर ठीक हो जाता है गईज दूसरा अपाय है अलोवीरा जूस और तुलसीर जूस एलोवेरा जूस और तुलसी जूस दोनों को मिला कर पीने से बावसीर ठीक हो जाता है गाईज आपको बता देते हैं अब दीसरा उपाई ठंडे दूद में नीबू मिला कर सुबह खाली पेट पीने से बावसीर की समस्य ठीक हो जाती है साथ दिन तक ही सुपाई को करें गाईज सबसे लास्ट और चोथा उपाई आपको बता देते हैं चने के बराबर कपूर लें और केले के साथ मिला कर खाने से बावसीर की समस्य ठीक हो सकती है आपको सारी चीज़े आसानी से अपने आसपास के एरिये में उपलब्ध हो जाएंगी तो आप अपने बावसीर का इलाज आसानी से कर सकते हैं अगर आप इसको रेगुलरली फूलो करते हैं तो आपका बावसीर जो है वो 100% ठीक हो जाएगा और अपने खाने में जदर जदर फाइबर चीज़ों का उप्योग करें जिससे बावसीर की समस्या आगे ना हो जदर जदर लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिया वीडियो को जदर जदर शेयर करिए गा ताकि लोगों को इस चीज़ से राहत मिल सकें थैंक्स फोर वाचिं इस वीडियो